हाई दोस्तों कैसे हैं आप लोग आप देख रहे हैं मेरा AutoCat Solution चैनल आज के इस वीडियो में जो के फायर फैटिंग के रिलेटेड है इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ के pipe sizing जो sprinklers के लिए होती है वो कैसे करते हैं और किस hazard में क्या pipe sizing होती है जैसा कि आप देख सकते हैं यह जो basement floor है इसको ordinary hazard में consider किया जाता है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यह tabular column में इसमें यह जो ordinary hazard storage के लिए है इसकी pipe sizing almost light hazard के 10 sprinklers तक बराबर होती है उसके बाद जो changes आते हैं वो 150 तक है तो चलिए शुरू करते हैं अब जो basement है वो ordinary hazard में आता है तो मैं इसके हिसाब से pipe sizing शुरू करता हूं पाइप सेजिंग कैसी होती है यह भी मैं आपको बता देता हूं जो आपकी branch का remotest point होता है जैसे कि यह अगर यहाँ से pipe शुरू हो रहा है तो junction कहाँ पर है यहाँ पर है तो इसकी pipe sizing जो है वो यहाँ से ऐसी होगी और इसकी जो है वो यहाँ से ऐसी होगी तो एक sprinkler के लिए 25 है तो यहाँ से जब यहां आ रहा है तो इसके अंदर सिर्फ एक sprinkler है तो यहाँ 25 हो गया यहां से भी एक ही आ रहा है अब इस pipe की जो pipe sizing है वो यहाँ पर खतम हो गए क्योंकि इसका junction यह है अब यहाँ से जो pipe sizing आ रही है जो sprinkler से आ रहे है आप उसको count करके pipe sizing करेंगे अब यहाँ पर एक sprinkler है तो 25 और यह दो हो गए तब भी 25 अब जो है आप यहाँ से इस तरह जा रहे हो क्योंकि आपका जो return flow जो है वो इस तरफ से ऐसे जाता है z cv की तरफ तो आप इन पूरों को count करके इसके pipe sizing देंगे पांच है पांच के लिए 40 डाया है छे साथ आप यहाँ पर देख सकते हैं पांच पांच के उपर जो भी है वो है पचास 50 दस तक यह हो गया साथ एक easy idea है सबसे पहला आप header की pipe sizing कर लें उसके बाद branches की करें अब इसके बाद जो है वो 65 होगा अब देख सकते हैं यह पांच हो गए छे साथ आट नो दस हो गए अब यह ग्यारा बारा तेरा चौदरा पंदरा सोला क्यूंकि यह और्डिनरी हजार्ड में है तो 20 तक ही आपको 65 देना है 17 18 19 20 और 21 जैसा कि आप देख सकते हैं यह आपको एकसीड हो चुका है आपका जो 20 स्प्रिंकलर से वह एकसीड हो चुके हैं तो यहां पर आपको आ जाएगा 80 आपको मैं दिखा देखता हूं यह आप देख सकते हैं और्डिनरी हजार्ड में 20 तक 65 जैसे ही 21 हो जाएगा 21 से 40 तक आपको माल जाल झाएगागा 20 लिए आपको आपको नाफस हो ते Σकता हैं एक और दो तो इसके लिए भी 25 हो जाएगा यह यहां से आ रहा है तो यह एक अब यह जो तीन है तीन मिला कर आपको इसकी पाइप से जिंग करनी है 32 32 4 के लिए 40 है 5 के लिए भी 40 है यह वाला यहां से इस तरफ आ रहा है तो आपको यहां पर 25 देना पड़ेगा यहां पर देने की जबरत नहीं है क्योंकि यह आपको पता है यहां इस लाइन में और कोई स्प्रिंग्लम नहीं है तो आप सिर्फ यहां पर भी दे दोगे तब भी चलेगा कि यह भी आप देख सकते हो यहां से ऐसा जा रहा है इस तरफ जंशन की तरफ आपको यह बहुत आसान लग रहा होगा अगर आपको कुछ भी डाउट है इसके बारे में तो प्लीज कमेंट में आप लिख सकते हैं हिंदी में लिख है जाए इंग्लिश में एक दो तीन 32 हो गया आपका जो एंड का जो होगा वो भी 80 होगा यह जो है ड्रेन पाइप है यह 25 का ही होता है अगर राइजर आपका आ रहा है तो 50 का होगा यह स्प्रिंकलर्स में नहीं आता है यह सिर्फ ड्रेन के लिए होता है तो आपने देखा अभी जो पाइप सेजिंग की है यह और डिनेरी हजार्ड की थी अब आते हैं लाइट हजार्ड में ग्रांड फ्लोर लाइट हजार्ड में आता है यह मैंने पहले से करके रखी हुए अगर मैं इसको करता हूं तो यह ठीक ठीक उसी तरह हो जाएगी ज्यादा वक्त ना लेते हुए मैं आपको सिर्फ टेबल और कॉलम और इसकी पाइप सैजिंग बता देता हूं यह आप देख सकते हैं यह लाइट हजार्ड है इसके अंदर 10 तक जैसा मैंने बताया सबके लिए सेम है 50 और जो 11 से आप यहाँ पर देख सकते 20 तक ही है 65 का पाइप लेकिन लाइट हजार्ड में 30 तक आ सब्सक्राइब देख सकते हों 21 आने के बावजू यहाँ पर 65 है क्योंकि लाइट हजार्ड में 30 स्प्रिंकलर्स तक जा सकते हो यह बहुत ही आसान है दोस्तों उम्मेद आपको समझ में आया होगा अगर आपको कोई बात कोई डाउट हो पूछना हो तो आप कमेंट में पा तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स पर वाचिंग है वा नाइस टे